Obesity किस परेशानी का नाम है? Obesity और क्रॉनिक डिसीजेज में क्या संबंध है? And last but not the least, क्या Obesity से छुटकारा पॉसिबल है? Hello and welcome to Nourishing KAKA. अब यदि आप मेरे इस चैनल को फॉलो करते रहे हैं तो आप जानते ही होंगे कि मैं अक्सर Obesity के बारे में काफ़ी चर्चा करता हूं, और वो इसलिए क्योंकि आज की तारीख में हमारे देश में अधिकतर लोग excess weight, belly fat, visceral fat, abdominal fat accumulation, obesity या मॉर्बिड Obesity जैसी समस्याओं से परेशान हैं। लेकिन इस समस्या के इतना व्यापक होने के बावजूद भी अक्सर कई लोग Obesity के बारे में क्लियर नहीं होते। कुछ लोग सोचते हैं कि Obesity उनके खाने पीने की गलत आदतों की वजह से पैदा होती है, और दूसरी तरफ कुछ लोग समझते हैं कि ये उम्र बढ़ने का एक नेचुरल कॉन्सिक्वेंस है। जब किसी व्यक्ति की उम्र बढ़ती है तो थोड़ा बहुत मोटापा नहीं ही रोका जा सकता। कई लोग सोचते हैं कि मोटापा उनके माँ-बाप की देन है। यदि उनके घर में कोई बड़े बुजुर्ग लोग मोटापे का शिकार रहे हैं तो बच्चे भी मोटापे का शिकार होकर ही रहेंगे। कुछ लोग मोटापे को काफ़ी सीरियसली लेते हैं, जबकि इनके दूसरी तरफ कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सोचते हैं कि मोटापे में परेशानी क्या है, दो चार नई शर्ट्स, दो चार नए ट्राउजर्स खरीद लेंगे और लाइफ चलती रहेगी। और इसीलिए आज हम इस वीडियो में Obesity और उससे जुड़े हुए कुछ एस्पेक्ट्स पर बात करेंगे। सबसे पहले तो Obesity की डेफिनेशन, और उसकी जो सबसे सीधी साधी डेफिनेशन है वो ये है कि Obesity उस सिचुएशन का नाम है जब किसी व्यक्ति की बॉडी में बॉडी फैट इतनी बढ़ जाती है कि वो उसकी हेल्थ और वेलबीइंग को नेगेटिवली इंपैक्ट करने लगती है। जनरली Obesity की कैलकुलेशन body mass index के द्वारा की जाती है, जिसमें उस व्यक्ति के वजन और उसकी हाइट के संबंध को दर्शाया जाता है। तो इस डेफिनेशन से आप समझ सकते हैं कि यदि किसी व्यक्ति का वजन अपने ideal body weight से दो चार परसेंट ज्यादा है तो उसे बहुत ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यदि किसी का व्यक्ति, किसी व्यक्ति का वजन अपने ideal body weight से बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस प्रतिशत ज्यादा है तो फिर उसे Obesity के बारे में सीरियसली सोचना चाहिए। और वो इसलिए क्योंकि यदि किसी व्यक्ति का वजन अपने ideal body weight से बीस, पच्चीस, तीस प्रतिशत ज्यादा है तो वो Obesity को लंबे समय तक इग्नोर करता है उसके बावजूद, तो ये एक गंभीर समस्या का रूप ले सकती है। और उसके बाद उन बीमारियों के चलते उसकी बिजनेस इनकम, उसकी कॉर्पोरेट लाइफ पर, उसकी स्टडीज पर, उसके कैरियर ग्रोथ पर, उसकी पर्सनल रिलेशनशिप्स पर, इनफैक्ट जिंदगी के हर पहलू पर नकारात्मक असर पड़ता है। Obesity impacts every aspect of human life.
अब यदि बीमारियों की ही बात करें तो पहली बात तो यही है कि obesity की वजह से कई क्रॉनिक डिसीजेस की शुरुआत हो सकती है। Obesity हमारे बॉडीली फंक्शंस और मेटाबॉलिज्म को एडवर्सली इंपैक्ट करती है और इसीलिए ये आगे चलकर कई बीमारियों का क्रॉनिक डिसीजेस का कारण भी बनती है। सबसे पहली क्रॉनिक डिसीज तो टाइप टू डायबिटीज़ ही होती है। Obesity की वजह से आपकी इंसुलिन सेंसिटिविटी कम हो जाती है और इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ जाता है और इसकी वजह से आपकी बॉडी blood glucose लेवल्स को उतने सही तरीके से मैनेज नहीं कर पाती जितना कि एक हेल्दी व्यक्ति के लिए ज़रूरी है। और इस सिचुएशन में आप प्री डायबिटीज़ या जेस्टेशनल डायबिटीज़ या एक्चुअल डायबिटीज़ का शिकार हो जाते हैं। Obesity से होने वाला दूसरा बड़ा खतरा है कार्डियोवैस्कुलर डिसीजेज। Obesity आपके ब्लड वेसल्स को बुरी तरह से प्रभावित करती है और इसकी वजह से इसका high blood pressure, heart disease और ब्रेन स्ट्रोक से गहरा संबंध होता है। Obesity की वजह से कुछ टाइप के कैंसर्स होने की रिस्क भी बढ़ जाती है। Obesity की वजह से ब्रेस्ट कैंसर, कोलोन कैंसर और किडनी कैंसर होने की रिस्क बढ़ जाती है। Obesity की वजह से रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स की शुरुआत भी हो सकती है। कई रिसर्च स्टडीज में पाया गया है कि obesity स्लीप एपनिया और अन्य ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स को बढ़ाने में भी अपना योगदान देती है। एंड ऑफ कोर्स obesity की वजह से जॉइंट्स और बोन इश्यूज भी हो सकते हैं। जब किसी व्यक्ति का वजन ज़रूरत से ज़्यादा होता है तो नेचुरली उसके जॉइंट्स पर, उसके बोन्स पर, उसके घुटनों पर ज़्यादा वजन पड़ता है और उसकी वजह से आगे चलकर उसे ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसी समस्याओं से गुजरना पड़ सकता है। Obesity अक्सर फैटी लीवर डिसीज का कारण भी बनती है। Obesity आपके लिवर में फैट डिपॉजिट कर सकती है, जिसकी वजह से आगे चलकर non alcoholic fatty liver disease की समस्या बढ़ सकती है। इसी तरह की एक और समस्या है गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल डिसऑर्डर्स। Obesity उनको भी बढ़ावा देती है। Obesity की वजह से गॉल स्टोन्स और गैस्ट्रो ईसोफागल रिफ्लक्स डिसीज, जिसे जर्ड या गर्ड भी कहा जाता है, वो भी बढ़ सकती है। Obesity की वजह से किडनी प्रॉब्लम्स भी बढ़ सकती हैं। कई रिसर्च स्टडीज में पाया गया है कि जिन लोगों की बीएमआई ज़्यादा होती है और जिन लोगों का वज़न लगातार कई सालों तक उनके ideal body weight से 20-25% ज़्यादा बना रहता है, तो उन्हें आगे चलकर क्रॉनिक किडनी डिसीज होने की रिस्क भी बढ़ जाती है। And last but not the least, obesity का प्रभाव हमारे शरीर पर ही नहीं पड़ता, बल्कि हमारे दिमाग, हमारे मस्तिष्क और हमारे सोचने के तरीके पर भी पड़ता है। कई स्टडीज में पाया गया है कि obesity और मेंटल हेल्थ में गहरा संबंध है। Obesity और मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर्स में इनफैक्ट बाई डायरेक्शनल संबंध पाया जाता है। बाई डायरेक्शनल संबंध का मतलब है कि obesity मेंटल हेल्थ कंडीशंस या डिसऑर्डर्स को बढ़ावा देती है और मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर्स obesity को भी बढ़ावा दे सकते हैं। जब किसी व्यक्ति को मेंटल प्रॉब्लम्स होती हैं तो वो अक्सर कुछ एक्स्ट्रा भोजन खाकर अपने मेंटल टेंशन को, स्ट्रेस को दबाने की कोशिश करता है। इस प्रॉब्लम के बारे में मैं पहले भी कई अन्य वीडियोस में बात कर चुका हूँ और इससे साइंटिफिक लैंग्वेज में कहा जाता है इमोशनल ईटिंग, और अक्सर इसकी वजह से उस व्यक्ति का वजन बढ़ना शुरू हो जाता है। इसके दूसरी तरफ जब किसी व्यक्ति की बीएमआई ज़्यादा होती है, जब किसी व्यक्ति को अपना खुद का बॉडी शेप या बॉडी साइज पसंद नहीं होता, तो इसकी वजह से उसके दिमाग में अपनी एक सेल्फ इमेज निगेटिव वे में अपीयर होती है, जिसके चलते वो अन्य लोगों से खुलकर बात नहीं कर पाता, नए लोगों से मित्रता नहीं कर पाता, नई रिलेशनशिप्स नहीं बना पाता, और जिसके चलते वो अपने लिए कई केसेस में सही लाइफ पार्टनर भी ढूंढने से घबराता है। आर्काइव्स ऑफ जनरल साइकाइट्री में एक स्टडी पब्लिश की गई थी जिसका टाइटल था obesity and mental disorders in the general population, the results from the world mental health surveys. और इस स्टडी में obesity और मेंटल डिसऑर्डर्स के बीच में संबंध को जानने और समझने की कोशिश की गई थी और इसमें पाया गया कि जब किसी व्यक्ति की बीएमआई ज़रूरत से ज़्यादा होती है, जब किसी व्यक्ति का वजन उसके ideal body weight से 20-25% ज़्यादा होता है, तो उसके मूड और एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स की रिस्क भी बढ़ जाती है। वेट वॉचर्स की चीफ साइंटिफिक ऑफिसर हैं डॉक्टर करेन मिलर कोवैच, और उनका कहना है कि आपके वजन की आपकी सेल्फ एस्टीम और सेल्फ वर्थ से गहरी रिलेशनशिप होती है और यह संबंध बाई डायरेक्शनल होता है। एक तरफ मोटापा मेंटल इलनेस को ट्रिगर ट्रिगर कर सकता है और दूसरी तरफ मेंटल इलनेस obesity को प्रमोट कर सकती है। तो अब obesity के बारे में इतनी बातें करने के बाद आप पूछ सकते हैं कि आखिर obesity का इलाज क्या है, और इसका सीधा सच्चा जवाब है कि obesity का सबसे बेहतर इलाज है obesity को अवॉइड करना। First of all avoid it, क्योंकि यदि एक बार किसी व्यक्ति का वजन ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाता है तो फिर उससे छुटकारा पाना आसान नहीं होता। पाया तो जा सकता है लेकिन आसान नहीं होता, और इसीलिए ये बेहतर होगा कि हम अपनी लाइफस्टाइल कुछ इस तरह से चुनें कि उससे हमारी obesity बढ़ने की चांसेस कम हो जाएं। और उसके लिए ज़रूरी है सही लाइफस्टाइल चॉइसेस और फूड चॉइसेस को अपनाना।
अभी हाल ही में मैंने वज़न कम करने के लिए एक वेट लॉस प्रोग्राम डेवलप किया है और इसके अलावा Belly Fat को कम करने के लिए एक डाइट बुक भी लिखी है, Belly Fat Busting Diet book. और इन दोनों पब्लिकेशंस में मैंने सिर्फ वही रेसिपीज़ इंक्लूड की हैं जिनमें होल ग्रेन्स का, एंटी इन्फ्लेमेटरी फूड प्रोडक्ट्स का, मिलेट्स का और ट्रेडिशनल ग्रेन्स का इस्तेमाल किया गया हो। इन रेसिपीज़ को स्ट्रक्चर करते वक्त मैंने ध्यान रखा है कि उनमें काफ़ी मात्रा में प्रोटीन्स हो और हेल्दीएस्ट फैट्स हो, और कि वो लोगों को Belly Fat से या Visceral Fat से और obesity से मुक्ति दिला पाएँ और वे लोगों की बीएमआई कम करने में और उनकी बॉडी का शेप बदलने में भी उनकी सहायता कर पाएँ। और यहाँ ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि मैं खुद भी इसी तरह की रेसिपीज़ का इस्तेमाल डेली बेसिस पर अपनी लाइफ में करता हूँ। इन्हीं होल ग्रेन्स का, एंटी इन्फ्लेमेटरी फूड प्रोडक्ट्स का, मिलेट्स का और ट्रेडिशनल ग्रेन्स का इस्तेमाल करने की वजह से ही मैं आज तक belly fat, visceral fat, abdominal fat accumulation और obesity जैसी समस्याओं से आज़ाद हूँ। और जैसा कि मैं अक्सर कहता रहता हूँ कि यदि मुझे जैसा एक साधारण व्यक्ति इस तरह की सफलता हासिल कर सकता है तो ऐसी कोई वजह नहीं है कि आप ऐसा क्यों नहीं कर सकते। ज़रूरत है तो obesity के मैकेनिज्म को समझने की और फिर अपनी लाइफस्टाइल में कुछ ऐसे बदलाव लाने की जिनके द्वारा आप obesity से छुटकारा पा सकें।